हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम देखेंगे मध्य प्रदेश में प्रथम कौन-कौन हुए हैं और एकमात्र क्या-क्या चीज़ है वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि प्रथम राज्यपाल कौन हुए मध्य प्रदेश में। एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है, तो प्रथम राज्यपाल पूछा जाए तो आप बताएंगे कि पट्टाभी, क्या पट्टाभी, देखिए थोड़ा सा नाम इस प्रकार से लिखा है पट्टाभी सीतारमैया। तो प्रथम राज्यपाल कौन थे मध्य प्रदेश के? पट्टाभी सीतारमैया, जिनका पूरा नाम था डॉक्टर बी पट्टाभी सीतारमैया, है ना। तो आप सिर्फ इतना याद रखिए, प्रथम राज्यपाल पट्टाभी सीतारमैया। प्रथम महिला राज्यपाल की पूछा जाए तो कौन थी? सरला ग्रेवाल। देखिए मैं आगे इनका आ, वो नहीं लगा रहा हूँ, सुश्री सरला ग्रेवाल। आ, आप सरल याद कैसे रख सकते हैं, सिर्फ सरला ग्रेवाल याद रखिए। प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? सरला ग्रेवाल, ताकि एग्जाम में आप अच्छे से याद रख पाएँ। प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? आपको याद होगा मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी उमा भारती, ठीक है, उमा भारती जो कि बीजेपी की बहुत बड़ी एक नेता है, जो आरएसएस से भी जुड़ी हुई है। चलिए आगे देखिए, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन था मध्य प्रदेश का? प्रथम मध्य प्रदेश का विधानसभा अध्यक्ष की पूछी जाए तो कौन थे? पंडित कुंजीलाल दुबे, कुंजीलाल दुबे थे। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? पंडित कुंजीलाल दुबे। प्रथम विपक्ष का नेता पूछा जाए, विपक्ष का नेता जो कि सबसे देखिए जो एक पार्टी होती है जिसको सबसे ज़्यादा सीट मिलती है उसका तो हम यहाँ पे जो लीडर होता है उसको हम सीएम, राज्य में सीएम और केंद्र में पीएम बन जाता है। और जिसकी उसके बाद सेकंड नंबर पर जो सीट रहती है उन जो तमाम नेता हैं वो अपना एक बहुमत से अपना एक नेता चुनते हैं, लीडर चुनते हैं, तो वो विपक्ष का नेता कहलाता है। बात समझ आ गई होगी, विपक्ष का नेता। तो प्रथम विपक्ष के नेता थे विष्णुनाथ, विष्णुनाथ तामस्कर, विष्णुनाथ तामस्कर, तामस्कर, ठीक है, विष्णुनाथ तामस्कर की बात करें तो प्रथम विपक्ष के नेता थे। प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन था? देखिए राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन होता है? जो राज्य में इलेक्शन होते हैं उनको कराने का जिसके पास जिम्मेदारी होती है वो राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है। तो मध्य प्रदेश का प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त N B Lohani, N B Lohani. देखिए मैं आपके लिए बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप इन नामों को लेकर कंफ्यूज ना हो। तो राज्य में इलेक्शन कराता है वो राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है एन बी लोहानी। प्रथम लोकायुक्त कौन था? देखिए लोकायुक्त क्या होता है, सबसे पहले जो आप देखते हैं कि भ्रष्टाचार विरोधी जो भी घटनाएं होती हैं उनकी शिकायत लोकायुक्त में होती है और ये भ्रष्टाचार को रोकने के लिए बनाया गया है लोकायुक्त। बात समझ आ गया। तो प्रथम लोकायुक्त कौन था?
मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं, पीवी दीक्षित। ठीक है, MPGK देख रहे हैं तो सारे हम मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं। तो प्रथम लोकायुक्त कौन थे? पीवी दीक्षित। ठीक है, अब पूछा जाए प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी मध्य प्रदेश में? तो देखिए प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सरोजनी सक्सेना। ठीक है, सरोजनी सक्सेना। देखिए सभी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। प्रथम राज्य सूचना आयुक्त कौन था? देखिए राज्य सूचना आयुक्त कौन होता है, यानी कि जब आपको मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश है जो भी सरकार है उसको पारदर्शी बनाने के लिए एक सूचना आयुक्त का गठन किया गया था, जहां पर आप आरटीआई के तहत वहां पे जान सकते हैं कि जो पैसा आया वो किन मशीनरी में उपयोग हुआ और जो भी तमाम खर्चे हैं मध्य, मध्य प्रदेश सरकार के वो राज्य के अंतर्गत आते हैं ना, तो वो राज्य सूचना आयुक्त होता है। सबको इसका अधिकार है, सूचना का अधिकार जिसके तहत आता है। तो उस प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? टी एन श्रीवास्तव। हम प्रथम नाम देख रहे हैं टी एन श्रीवास्तव। ठीक है, प्रथम सूचना आयुक्त हो गए। सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र पूछा जाए मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कहाँ पे है? तो वो है सोहागपुर में। कहाँ पर है? सोहागपुर। आगे देखिए एकमात्र अफीम उत्पादक जिला, यानी कि मध्य प्रदेश में एक ही जिला है जिसमें अफीम उत्पादक होती है, वो जिले का नाम क्या है? मंदसौर। मंदसौर जिले को आप मैप में देख लीजिए, कल मैंने आपके लिए मैप बताया था, आप घर पर एक मैप लगा लीजिए। एकमात्र गांजा उत्पादक जिला कौन सा मध्य प्रदेश में? वो है खंडवा, यानी खंडवा एकमात्र जिला जिसमें कि गांजा उत्पादन होता है। एकमात्र हिल स्टेशन कौन सा है? एकमात्र हिल स्टेशन है मध्य प्रदेश में पचमढ़ी। अच्छा, बात करें हम हिल स्टेशन क्या होता है? हिल स्टेशन होता है कि जो एक आसपास की बस्ती होती है उससे ऊपर पहाड़ी इलाके पर जो ठंडा वातावरण होता है उसको हम हिल कहते हैं। तो वहाँ पर स्टेशन है एकमात्र हिल स्टेशन, वो कौन सा है स्थान मध्य प्रदेश में? वो पचमढ़ी है। आगे देखिए, आगे प्रथम विश्वविद्यालय, प्रथम विश्वविद्यालय की बात करें मध्य प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा होगा? डॉक्टर हरि सिंह, देखिए डॉक्टर हरि सिंह गौड़ विश्वविद्यालय, गौड़ विश्वविद्यालय कहाँ पर है? जो कि सागर में, सागर में। ठीक है, प्रथम विश्वविद्यालय की बात करें डॉक्टर हरि सिंह गौड़ विश्वविद्यालय सागर, इसकी स्थापना भी पूछी जाए तो 1946 में इसकी स्थापना हुई थी, इसको भी आप याद रख सकते हैं। प्रथम राष्ट्रीय उद्यान की बात करें मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? कान्हा किसली। ठीक है, कौन सा है?
काना किसली। देखिए मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है सारे और एग्जाम में सभी पूछे जाते हैं, इनको बहुत अच्छे से याद करिए। प्रथम बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है मध्य प्रदेश में? वो है इटारसी। प्रथम बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? इटारसी। प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करें, देखिए प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन से थे मध्य प्रदेश में? तो सभी को याद होगा और नहीं है तो वो देख लीजिए कौन से हैं, मोहम्मद हिदायतुल्ला। मोहम्मद हिदायतुल्ला जो थे मध्य प्रदेश के कौन थे? प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। देखिए प्रथम महिला, महिला न्यायाधीश अलग होता है और यहाँ पे हमने क्या देखा, मुख्य न्यायाधीश। तो प्रथम महिला न्यायाधीश की हमने अभी बात की, वो कौन थी? सरोजिनी सक्सेना। प्रथम मुख्य न्यायाधीश यानी महिला पुरुष दोनों ही पहले कहें तो वो कौन थे? मोहम्मद हिदायतुल्ला थे। प्रथम ड्राई पोर्ट कौन सा था मध्य प्रदेश में? इंदौर। देखिए ड्राई पोर्ट क्या होता है? ड्राई पोर्ट होता है जब भी जो समुद्र मार्ग से जो ट्रांसपोर्ट आता है वो रेल या सड़क द्वारा सप्लाई होता है तो वहाँ पे ड्राई पोर्ट कहा जाता है। यानी कि जो भी माल का सप्लाई का एक जंक्शन होता है, जैसे कि हम ट्रेन के जंक्शन को जहाँ बहुत सारी ट्रेन एक साथ रुकती हैं या बहुत सारी ट्रेन एक साथ यहाँ पे क्रॉस करती हैं, वो जंक्शन होता है। इसी प्रकार से ड्राई पोर्ट जहाँ पे बहुत सारा माल ट्रांस एक्सपोर्ट इम्पोर्ट होता है ना, तो वो चाहे रेल रेल मार्ग से हो या फिर किससे हो, सड़क मार्ग से, तो वो ड्राई पोर्ट कहलाता है। प्रथम ड्राई पोर्ट कहाँ पे था? इंदौर। प्रथम खुली जेल मध्य प्रदेश की, तो प्रथम खुली जेल है होशंगाबाद में, जिसका नाम है नवजीवन आश्रम। नवजीवन आश्रम, देखिए नवजीवन आश्रम कहाँ पर है? जो कि होशंगाबाद में। कहाँ पर है? होशंगाबाद, ठीक है। देखिए खुली जेल क्या होती है? खुली जेल होती है कि आपने जैसे सुना होगा कि बाल बाल गृह जेल भी होती है, इसी प्रकार से खुली जेल होती है जिसमें कि कैदियों को एक सुधारने का एक अवसर दिया जाता है उनके बिहेवियर को देखते हुए। तो वो क्या करते हैं कि वो दिन के समय अपने बाहर जेल से बाहर काम के लिए जा सकते हैं और वापस जैसे ही शाम होती है तो वो वापस जेल में आ जाते हैं, ठीक है। बाकी क्या होता है, इनको बाहर जाने के लिए इनकी फैमिली वगैरह भी इस जेल में रहती है, ठीक है। बाकी बच्चे वगैरह इनके पढ़ते हैं, यानी कि एक तरह से कह लीजिए कि इनको एक ज़्यादा बड़े क्राइम नहीं होता, छोटे क्राइम में इनको एक इस प्रकार से सहूलियत दी जाती है कि अपने आप को जेल में रहकर सुधार सकें और कुछ समय बाद इनको वहाँ से निकाल दिया जाता है। वो देखिए जिनका बहुत बड़ा क्राइम नहीं होता उनको बहुत प्रथम खुली जेल में, जो खुली जेल होती है उनमें रखा जाता है, सभी को नहीं रखा जाता। तो यहाँ पे क्या होता है, जब वो जेल से बाहर आते हैं तो उनका काम भी नहीं छूट पाता और उनके बच्चे वगैरह जो होते हैं वो बराबर अपनी पढ़ाई वगैरह करते रहते हैं। तो ठीक है, तो आज की वीडियो में हमने इनके बारे में जाना। नेक्स्ट वीडियो में हम और एमपी के कुछ क्वेश्चनों के साथ नेक्स्ट वीडियो देखेंगे। तो आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.